जय हिंद। Abhyasonlineclass की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों pre DElEd pre BEd exam जो हुआ है 2021 में 29 अगस्त को, उस एग्ज़ाम का कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। हम दोस्तों इस वीडियो में दोनों एग्ज़ाम अर्थात प्री डीएलएड और प्री बीएड दोनों के कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। बहुत सारा जो दोस्तों आपका कमेंट आ रहा था, जो मॉडल आंसर मैंने बताया है उसमें कि कट ऑफ पर भी दोस्तों जानकारी प्रोवाइड कीजिए, तो इस पर मैं आपको लिए ये वीडियो ला रहा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों जितने भी मैं इसमें कट ऑफ बताने वाला हूँ पूरी तरीके से संभावित है। ठीक है, क्योंकि मॉडल आंसर जारी होगा उसके बाद हम और भी कुछ कंफर्म रूप से कह पाएंगे, और जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके बाद और हम जो है हंड्रेड परसेंट इस कट ऑफ के बारे में बता पाएंगे। लेकिन अभी जो मैं बता रहा हूँ वो जो है पूरी तरीके से संभावित है। तो आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि ये कट ऑफ जो है किस तरीके से तैयार किया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को लाने में मुझे ज़्यादा समय इसलिए लगा क्योंकि इस कट ऑफ को तैयार करने के लिए मुझे डेटा एनालिसिस करना पड़ा। अब डेटा एनालिसिस किस तरीके से किया मैंने, जो है ये पाँच वर्षों का मैंने जो पिछला एग्ज़ाम हुआ है, क्योंकि पिछला एग्ज़ाम अगर मैं ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करूँ दोस्तों तो दो हज़ार बीस में जो है ये जो है परसेंट बेस में सिलेक्शन हुआ था, इसलिए मैंने उस वर्ष को छोड़ दिया है। उससे पहले के जितने भी डेटा हैं उसको मैं कलेक्ट किया, उसके बाद डेटा एनालिसिस किया। तो ये इसका जो है पहला जो है पॉइंट था। और दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों एग्ज़ाम, ठीक है, एग्ज़ाम का लेवल किस तरीके से था इसके आधार पर, ठीक है, तो ये कट ऑफ तैयार किया हूँ। तो जिन कैंडिडेट को इसमें अगर कोई संशय की स्थिति है तो दोस्तों आप जो है इस कंडीशन को ना अपनाइएगा कि जो है vyapam का क्या कहना है और मेरा ओपिनियन क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दोस्तों पूरी तरीके से मैं जो मॉडल कट ऑफ बताने वाला हूँ संभावित है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और पूरी तरीके से दोस्तों आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए। जो स्टूडेंट नए हैं बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। तो आपका कितने नंबर आया है और कितने नंबर तक को आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना होगी, सभी बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा डीएलएड के लिए और बीएड के लिए गवर्नमेंट कॉलेज भी है और प्राइवेट कॉलेज भी है। तो हम जिसमें बात करने वाले हैं दोस्तों, हाँ वो हमारे लिए होगा दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। तो इसमें हम एक आपको कॉलम देख करके समझ आ रहा होगा कि इसमें हम लोग किस तरीके से समझने वाले हैं। तो हमारे लिए तरफ है दोस्तों कैटेगरी आपके लिए ओबीसी, एसटी एंड एससी के लिए। और साथ ही साथ दोस्तों अगर ओबीसी की बात करूँ तो उसमें मेल भी है, फीमेल भी है। एसटी की बात करूँ तो उसमें भी मेल और फीमेल है। एससी की बात करूँ तो इसमें भी मेल और फीमेल है। और साथ ही साथ बात करूँ दोस्तों ये जो है पूरी तरीके से डीएलएड वालों के लिए रहेगा और ये जो है दोस्तों बीएड वालों के लिए रहेगा, क्योंकि दोनों सेक्शन से लेकर के हम इसमें अब बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों डीएलएड के लिए। तो दोस्तों डीएलएड के लिए अगर मैं गवर्नमेंट कॉलेज की बात करूँ तो पूरे छत्तीसगढ़ में आपको दोस्तों जो है 16 डाइट जो है देखने के लिए मिलेगा जो पूरे छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है, ठीक है। ये जो है गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ और साथ ही साथ दोस्तों दो आपको मिलेगा बीटीआई, ठीक है। दो बीटीआई जो है दोस्तों आपको जो है पहला राजनांदगांव जिले में जो डोंगरगांव जो तहसील है, ठीक है, वहाँ पास आपको ये डोंगरगांव का जो है बीटीआई, ठीक है, तो वहाँ देखने के लिए मिलेगा। और दूसरा जो है दोस्तों आपको रायपुर का बीटीआई देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और जो है 16 आपको डाइट देखने के लिए मिलेगा। इस तरीके से दोस्तों 18 जो है गवर्नमेंट कॉलेज आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें अगर आपका सिलेक्शन होता है तो पूरी चीज़ें हैं, जिम्मेदारी है, पूरे गवर्नमेंट के आधार पर ही होगा, उनके फीस गवर्नमेंट के तरीके से लिया जाएगा। लेकिन अब इनके सिलेक्शन नहीं हो पाता है तो आपको मिल सकता है दोस्तों प्राइवेट कॉलेज। तो हर ज़िले में बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। उनका लिस्ट जो है एस सी ई आर टी की ओर से हर वर्ष जो है जारी किया जाता है, जहां पर जो है आप जो है प्रिपरेशन मतलब प्योरिटी फॉर्म जो आप भरते हैं, प्रेफरेंस है ना, किस जगह पर आपको चाहिए काउंसलिंग के वक्त, तो जो है पूरी तरीके से जारी हो जाता है, ठीक है। उसी तरीके से बात करें दोस्तों मात्र दो से तीन कॉलेज हैं बी एड एग्ज़ाम के लिए, सॉरी बी एड जो कोर्सेस हैं उसके लिए, उसमें सीटें जो है दोस्तों बहुत ही कम हैं, ठीक है। इसमें चांसेस बहुत कम होता है कि आपका जो सिलेक्शन है गवर्नमेंट कॉलेज में हो, बहुत ही रेयर केस होता है, ठीक है। बहुत ही जिनका रैंक बहुत ज़्यादा हाई फाई जाता है उन्हीं का सिलेक्शन गवर्नमेंट कॉलेज में होता है, ठीक है। रायपुर, बिलासपुर और जो है जगदलपुर, ठीक है, इन तीनों जगह में से आप जो है बीएड गवर्नमेंट के लिए हो सकता है। और इन तीनों के अलावा जो दोस्तों आपका जो है अगर नहीं होता है तो इसके लिए प्राइवेट कॉलेज हर ज़िले में जो है खुल चुका है, वहाँ पर जो है आप बीएड एग्ज़ाम दिला सकेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एससी से। तो एससी कैटेगरी से ले तो दोस्तों अगर जिनका नंबर, ठीक है, डीएलएड में अगर बात करें तो 48 मिनिमम जो है मेल के लिए बता रहा हूँ मैं, 48 जो है दोस्तों है उनका जो है संभावित सिलेक्शन हो सकता है गवर्नमेंट कॉलेज में। उसी तरीके से मेल फीमेल कैंडिडेट के लिए बात करें तो इसमें हो सकता है दोस्तों मिनिमम 45। दोस्तों ये सब के अलावा जो आपको फिजिकल हैंडीकैप्ड में मेल फीमेल भी देखने के लिए मिलेगा, जो है रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन अर्थात भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी इसमें कैटेगरी रिजर्व रहता है। साथ ही साथ दोस्तों अगर मैं बता दूं तो इसमें जो है आपका जैसे ओबीसी है तो ओबीसी के लिए दोस्तों आपको जो है साइंस बैकग्राउंड एंड आपका आर्ट बैकग्राउंड, ये भी डिफाइन डिफाइन मतलब ये जो दोनों है जो दोस्तों डिपेंड करता है आपके लिए कि आप साइंस बैकग्राउंड से हैं या फिर आर्ट बैकग्राउंड से हैं, ठीक है, ये भी जो है पूरी तरीके से डिपेंड करता है। उसी तरीके से एसटी में अगर आप साइंस वाले हैं कि आर्ट वाले हैं तो ये भी जो है पूरी तरीके से रिजर्व होता है कि कितने परसेंट जो है साइंस वाले होने चाहिए, कितने परसेंट जो है आर्ट वाले होने चाहिए। नहीं तो क्या हो जाएगा अगर आप इसी तरीके से अगर एडमिशन बिना आर्ट और साइंस वाला देखे अगर भर्ती लिख लिया जाएगा। तो आपको पता है साइंस वाले तो फटाफट नंबर ला लेते हैं, तो मतलब अगर एक डाइट है उसमें सौ सीट हैं तो पूरे सौ सीट क्या हो जाएंगे, साइंस से भर जाएंगे। तो आने वाला जो भर्ती निकलेगा, ठीक है, टीचर भर्ती होगा, उसमें क्या हो जाएगी, समस्याएं हो जाएगी। तो क्या करता है गवर्नमेंट पूरी तरीके से मैनेज करने के लिए आर्ट वालों को भी और साइंस वालों को लिए भी दोनों जो है सीटें आरक्षित रखता है, ठीक है। तो चलिए इसमें हम लोग फिर से समझ लेते हैं दोस्तों। एससी के लिए क्या हो जाएगा, 48 मेल के लिए हो जाएगा और फीमेल के लिए 45। अगर दोस्तों गवर्नमेंट के लिए डी बी एड के लिए बात करूं तो मेल में हो जाएगा दोस्तों 62 तक आने की संभावना है, ठीक है। और मिनिमम की बात करूं, ठीक है, तो कट ऑफ है तो क्या हो जाएगा, मैं मिनिमम ही बता रहा हूं। और अगर उसी तरीके से फीमेल की बात करूं दोस्तों तो ये 60, तो अगर आपका आर है इस कैटेगरी में, अगर आप एससी वाले हैं तो, तो क्या हो जाएगा आपका हो सकता है, ठीक है। उसी तरीके से दोस्तों अगर मैं एसटी की बात करूँ डीएलएड के एग्ज़ाम के लिए, तो मेल के लिए दोस्तों इसमें हो सकता है 38 तक जा सकता है, ठीक है, 38 तक जा सकता है नंबर। अगर आपने डीएलएड के लिए फॉर्म अप्लाई किया है और डीएड के एग्ज़ाम दिलाया है तो अगर आप एसटी कैटेगरी से मेल से बिलोंग करते हैं तो 38 तक चांसेस हैं। और फीमेल के लिए बात करूँ तो ये हो जाएगा दोस्तों 35 नंबर तक, ठीक है। और उसी तरीके से अगर मैं बीएड एग्ज़ाम के लिए बात करूं तो मेल के लिए दोस्तों आपका जो है 55 से छप्पन नंबर आएगा तभी चांसेस हैं, वरना कोई चांसेस नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से फीमेल की बात करूं तो दोस्तों ये हो सकता है 53 से 54 तक, ठीक है। अगर आपका आ रहा है तो बिल्कुल आपके चांसेस हैं, ठीक है। तो आप जब भी इसमें काउंसलिंग फॉर्म भरेंगे तो आप जो है पहले गवर्नमेंट कॉलेज को ही प्रेफरेंस दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं ओबीसी वर्ग के लिए, तो ओबीसी वर्ग के लिए दोस्तों नंबर जो है काफ़ी हाई फाई जाने वाला है, ठीक है, क्योंकि इसमें दोस्तों 55 से अगर छप्पन तक आपका नंबर है तभी आपका जो है इसमें हो सकता है, ठीक है। और दोस्तों जितने भी मैंने आंकड़े बता रहे हैं पूरी तरीके से संभावित है, ठीक है, तो आप इसको देख लीजिएगा। और फीमेल की बात करें दोस्तों डीएलएड के लिए तो ये हो सकता है 50 अंकों तक जो है पूरी तरीके से गिर सकता है। उसी तरीके से बीएड की बात करो दोस्तों तो ये जो है हाई फाई जाने वाला है नंबर, क्योंकि यह जो है लास्ट पचहत्तर तक जा सकता है, संभवतः ही ये नीचे जाए, पचहत्तर अंकों तक जो है इसमें गवर्नमेंट कॉलेज में होने की संभावना रहेगी जिनका पचहत्तर अंक आ रहा है वो, ठीक है। और इसी तरीके से फीमेल की बात करें तो ये लगभग दोस्तों 72 से 71 तक जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो नंबर है दोस्तों कट ऑफ तैयार किया गया है पिछले पाँच सालों के डेटा को एनालिसिस करके और जो अभी जो एग्ज़ाम हुआ है उस क्वेश्चन के लेवल को देखते हुए, ठीक है, क्योंकि बीएड का जो एग्ज़ाम है दोस्तों उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे काफ़ी सिंपल थे और जो है दोस्तों जो डीएलएड के एग्ज़ाम हुआ है वो जो थे सामान्य से लेकर के पूछा गया था, ना तो हार्ड था और ना ही सिंपल था। तो ये मिडिल लेवल का क्वेश्चन था डीएलएड के लिए और बीएड के एग्ज़ाम तो बहुत ही सिंपल सा था। तो ये था दोस्तों कट ऑफ के लिए जानकारी। आपका कितना नंबर आ रहा है, आप किस सेक्शन से बिलोंग करते हैं, आपका चांसेस है या नहीं, आप इसमें एक बार देख लीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए दोस्तों। अगर आपको कोई डाउट है तो बिल्कुल दोस्तों मुझे नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछिए, ठीक है। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके का ज्ञानवर्धक वीडियो आपको मिलता रहेगा। नेक्स्ट में हम देखेंगे दोस्तों कि इसका जो है मूल्यांकन किस तरीके से किया जाता है, तो पूरी तरीके से उस वीडियो को मिस ना कीजिएगा, बहुत ही जल्द वो वीडियो आने वाली है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।